dharmendra सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहते हैं, लेकिन पिछले कुछ समय से dharmendra ने कुछ ऐसी चीज़ें सोशल मीडिया पर शेयर करनी शुरू कर दी है जिससे पता चलता है कि इस उम्र में भी dharmendra को कई चीज़ों से तकलीफ देखनी पड़ रही है। dharmendra ने आज अपनी एक सैड फोटो शेयर की और उसके साथ उन्होंने कैप्शन दिया कि किसी का अच्छा एटीट्यूड देखकर उस पर आंखें बंद करके विश्वास करना ये जिंदगी का सबसे बड़ा ब्लंडर है। अब dharmendra की इस post को देखकर लोग चिंता में हैं कि आखिर dharmendra को इस उम्र में किसने धोखा दिया है। dharmendra का चेहरा भी काफी सैड नजर आ रहा है। यही कारण है कि फैंस उनसे पूछने लगे कि पाजी क्या हुआ, किसने आपको परेशान किया है। कई लोगों का मानना है कि dharmendra ने ये जो ब्लाइंड फेथ की बात की है ये अपनी बेटी एशा देओल की पर्सनल लाइफ को लेकर की है। एशा हाल ही में अपने पति भरत तख्तानी से अलग हुई है और कहीं ना कहीं ये इशारा कर रहा है कि शायद एशा ने अपने पति पर अंधा विश्वास किया और उसी में उन्हें धोखा मिला है। हालांकि साफ तौर पर तो कहा नहीं जा सकता है कि ये एशा के लिए ही है, क्योंकि इस post पर sunny deol ने भी एक कमेंट किया है और उसके बाद लोग कह रहे हैं कि सनी को लेकर कुछ प्रोड्यूसर्स ने हाल ही में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और सनी को सबसे बड़ा चीटर बताया था। उन लोगों के लिए dharmendra ने ये post की है। एक्चुअली dharmendra की इस post पर sunny deol ने हार्ट के इमोजीज दिए हैं और उसके बाद ही लोग कह रहे हैं कि ये उन लोगों को जवाब है जिन्होंने sunny deol को बदनाम करने की कोशिश की। प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तीन चार प्रोड्यूसर्स एक हुए और सनी को बड़ा चीटर बताने की कोशिश की। उन्हीं को dharmendra ने बिना बोले ये जवाब दिया है कि तुम लोग ने स्वीटली बात की, पहले हमारा विश्वास हासिल किया, हमने तुम पर ब्लाइंड ट्रस्ट किया, लेकिन आज तुमने हमारे साथ ये किया।